इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपको Pocket FM एप्लिकेशन के अंदर इस तरीके से लिखावाता है You are offline तो इस इसु को हम कैसे solve कर सकते हैं यह मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो वीडियो को आप पूरा जरूर देखेगा तो देखेगे इस इसु को solve करने के लिए सबसे पहले यहां से minimize जाना होगा और आपको अपने phone की settings में जाना होगा Network के internet पर जाना है और एक दफ़ एरो plane mode को लगा दिना है और बंद कर दिना है फिर यहां से back लाना है एपसे notifications में जाना है सियाल अपस को खोल लेना है और यहां पर अपने pocket fm को आपको find कर लेना है तो हम find कर लेते हैं उसको यही पर मिलेगा नीचे तो यह राइस को खोल लेना है फोर्स रिस्टोप महा देना है mobile data and wi-fi पर जाना है background में data को start कर देना है अन्रिस्टिक data को बंद रहने देना है फिर उसके बाद बैक लाना है बैक लाना है और बैक लाना है यहां पर सिस्टम में जाना है date and time पर जाना है और यहाँ पर use network provided पर टिक करके लगा देना है फिर back ला दिजेगा back ला दिजेगा और back ला दिजेगा और सिधा play store में जाहिएगा और यहाँ पर search करेगा pocket fm जैसे आप search करेंगे तो यह application आ जाएगा और इस पर आप एक update आपको दिखाए देगा तो update कर लिजेगा जैसे आप update करेंगे उसके बाद update complete होने के बाद अपने phone को बंद करके खोलिए फिर चलाइए तो जो issue आ रहा होगा वो देखने को आपको नहीं मिलेगा तो यह process रहता इसका अगर यहाँ पर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लाइक कर दीजेगा और चैनल को subscribe भी कर दीजेगा मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए bye and take care